वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हाँ, बेल आइकन भी प्रेस करें।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya TV पर। हम बात करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे लैंडस्लाइड अर्थात भूस्खलन की समस्या के विषय में, समझने का प्रयास करेंगे कि लैंडस्लाइड की घटना किन क्षेत्रों में ज़्यादा होती है, क्यों होती है, हाल ही के समय में ऐसा कौन सा घटनाक्रम हमारे सामने आया है जिसको देखकर समीक्षक यह कह रहे हैं कि लैंडस्लाइड की समस्या हर साल घटित होने वाली घटना है। हर साल भारत में हजारों की संख्या में लैंडस्लाइड होते हैं, बावजूद इसके हमने इस पर ध्यान नहीं दिया और जितना हम ध्यान दे सकते थे उतना ध्यान ना देने के कारण हर साल सैकड़ों लोगों की मृत्यु लैंडस्लाइड की वजह से होती है। तो आइए हम समझते हैं कि दरअसल ये लैंडस्लाइड का जो मुद्दा है ये है क्या। जैसे कि आपके स्क्रीन पर एक पर्वतीय क्षेत्र दिखाया गया है, तो आपको पता है कि जो पर्वत वाले क्षेत्र होते हैं, पहाड़ वाले क्षेत्र होते हैं, उनका ढाल क्या होता है, काफ़ी तीव्र होता है। ढाल तीव्र होने के कारण जब भी कोई वस्तु ऊपर से नीचे की ओर आती है काफ़ी तीव्र गति से आती है, और जब तीव्र गति से आती है तो वह वस्तु जो आ रही थी अपने साथ कई चीज़ों को और तोड़ते हुए नीचे आती है, और इसके वजह से क्या होता है कि बहुत बड़ी मात्रा में मलबा अचानक नीचे आता है, जिसके वजह से उस क्षेत्र में कई तरह की जनधन की हानि होती है। अब कोई भी पर्वतीय क्षेत्र है वहाँ पर ढाल का प्रभाव जितना ज़्यादा होगा वहाँ पर क्या होगा, भूस्खलन की जो तीव्रता है वह उतनी ही तीव्र होगी। साथ ही साथ जिन पर्वतीय क्षेत्रों की जो चट्टानें हैं वह कमज़ोर होती हैं, या जिन क्षेत्रों में वर्षा ज़्यादा होता है और वर्षा की वजह से कटाव की क्रिया ज़्यादा होती है, तो उन क्षेत्रों में क्या होता है, लैंडस्लाइड की घटना ज़्यादा होती है। जैसे कि हम हिमालयन रेंज लेते हैं तो हिमालय का जो पर्वतीय क्षेत्र है, आपको पता है कि हिमालय का निर्माण अभी भी हो रहा है, एक नवीन पर्वत है, इसकी चट्टानें अभी बहुत मजबूत नहीं है। ऐसे में क्या होता है कि जब हम पेड़ों को काट देते हैं, वहाँ पर जो घास के क्षेत्र हैं उनको समाप्त कर देते हैं, उन क्षेत्रों में हम सड़कों का निर्माण करते हैं, खनन करते हैं या अन्य गतिविधियां करते हैं, तो इससे क्या होता है, लैंडस्लाइड के लिए संवेदनशीलता बढ़ जाती है और यह संवेदनशीलता मानसून के समय काफ़ी घातक हो जाती है, क्योंकि चट्टानें कमज़ोर होती हैं और जब वर्षा का पानी तीव्र गति से गिरता है तो चट्टानों को और कमज़ोर करता है और पानी नीचे जाकर रिस कर जब नीचे जाता है वह क्या करता है, मिट्टी के कणों को, चट्टानों के कणों को अलग करता है और बहुत बड़ा भूखंड क्या होता है, नीचे की ओर गिर जाता है। इसी को हम लैंडस्लाइड बोलते हैं, जो कि इस समय आप महाराष्ट्र में सुन रहे हैं। तो आइए थोड़ा टेक्स्ट को समझते हुए हम आगे बढ़ते हैं। भूस्खलन से तात्पर्य एक ऐसी भूवैज्ञानिक घटना से है जिसमें भूमि या स्थल खंड का कोई भाग ढाल प्रवणता या पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से नीचे की ओर मलबे के रूप में खिसकता है, अर्थात वो ढाल की वजह से या फिर पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण की वजह से तेजी से जब नीचे की ओर गिरता है कोई भी भूखंड, जो कि पर्वत का भाग हो सकता है, पहाड़ का भाग हो सकता है, पठार का भाग हो सकता है, तो इसको हम बोलते हैं लैंडस्लाइड। भूस्खलन की घटना में चट्टान के छोटे-छोटे पत्थरों के गिरने से लेकर बड़े-बड़े चट्टानों का खिसकना शामिल किया जाता है और इसका जो विस्तार होता है वह कुछ मीटर से लेकर कुछ किलोमीटर तक हो सकता है। और कई बार जो लैंडस्लाइड की घटना जब किसी नदी के मार्ग में गिर होता है तो नदी का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है और इसके वजह से बहुत बड़ी बाढ़ की कंडीशन क्रिएट हो जाती है। आपसे मेरा प्रश्न है, क्या ऐसा कोई घटनाक्रम आपको याद आ रहा है जिसमें पहले लैंडस्लाइड हुआ हो और उस लैंडस्लाइड ने क्या किया हो, नदी का मार्ग अवरुद्ध कर दिया हो, जिसके वजह से जो पानी इकट्ठा हुआ वह बाढ़ का कारण बन गया हो? आप मुझे उस घटना का नाम बता सकते हैं। कुल मिलाकर जब किसी कारण से ऊंचाई पर स्थित चट्टान, मिट्टी या कोई अन्य भूखंड कमजोर हो जाता है या उसमें दरार पड़ जाती है तो वह भाग टूटकर नीचे गिरता है, जो कई तरह के नुकसान का कारण बनता है। इसी को हम भूस्खलन कहते हैं। भारी वर्षा, भूकंप, बाढ़, खनन की क्रियाएं, किसी प्रकार का विस्फोटक सामग्री का प्रयोग करना आदि वह कारण है जिनके वजह से क्या होता है, लैंडस्लाइड की घटना होती है। भारत का लगभग 15% भूभाग जो है कि लैंडस्लाइड की आपदा से प्रभावित है और ये जो क्षेत्र हैं यहाँ पर प्राकृतिक घटनाओं के साथ साथ मानवीय जो गतिविधियां हैं वह भी अपना योगदान देती हैं, जैसे पेड़ों की कटाई, सड़क निर्माण, चट्टानों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर हटाना, इस सभी कारक क्या कर रहे होते हैं, लैंडस्लाइड के लिए एक संवेदनशील कंडीशन को क्रिएट कर रहे होते हैं। हमारे यहाँ हिमालय और पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र दो ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर क्या होता है, यह गतिविधि या भूस्खलन की घटनाएँ ज़्यादा होती हैं और ऐसा ही घटनाक्रम इस समय हमें महाराष्ट्र में देखने को मिल रहा है। हिमालय वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर जो जो लैंडस्लाइड की घटनाएँ होती हैं वह ज़्यादा होती हैं। क्या क्यों उस ज़्यादा होती हैं, इसके कारण मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। पश्चिमी घाट में आने वाले जो भूस्खलन है उनका जो संबंध है मानसून से जोड़ा जाता है। दरअसल क्या होता है कि मानसून की अवधि में बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा वर्षा होती है और इसके वजह से जिन क्षेत्रों की चट्टानें कमज़ोर हो चुकी होती हैं वहाँ पर क्या होता है, लैंडस्लाइड की घटना होती है। जैसे कि महाराष्ट्र में इस समय आपको पता है अधिक वर्षा हो रही है, जिसके वजह से 24 घंटे के दौरान 112 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और 100 से अधिक लोग लापता हैं। और ये जो मृत्यु का कारण है वो दो वजह से है। एक तो बहुत से क्षेत्रों में लैंडस्लाइड की घटना हुई है और कुछ क्षेत्रों में बाढ़ की भी घटना हुई है। रायगढ़ जिले में भूस्खलन की वजह से जो है कि सर्वाधिक लोग प्रभावित हैं और यहाँ पर अभी तक 52 लोगों के शव बरामद किए जा चुके हैं, उनको निकाला जा चुका है, जबकि सैकड़ों की संख्या में लोग अभी भी लापता हैं। महाराष्ट्र में ये जो बाढ़ और भूस्खलन की क्रिया हुई है ये दरअसल इस वजह से हुई है क्योंकि वहाँ पर लगातार तीन दिन से वर्षा हो रही थी और ये तीन दिन में जितनी वर्षा हुई है वह महाराष्ट्र में होने वाली वर्षा लगभग 102 महीने में होती है। स्वाभाविक है 102 महीने में होने वाली वर्षा जब अचानक होगी तो उसके क्या होंगे, कुछ ना कुछ नकारात्मक प्रभाव आएंगे और वही नकारात्मक प्रभाव हमें देखने को यहाँ मिल रहे हैं। दरअसल हुआ क्या कि पहले से ही जो यहाँ पर वर्षा हो चुकी थी उसने चट्टानों को कमज़ोर किया था। मानवीय गतिविधियाँ जैसे खनन पर जो है कि पर्यटन या फिर जो है कि परिवहन के साधनों का विकास, इन्होंने भी चट्टानों को कमज़ोर किया था। और हुआ क्या था, कमज़ोर चट्टानों पर जब अचानक तीव्र गति से बहुत ज़्यादा वर्षा हुई तो इस, इस, इस पानी ने क्या किया, चट्टानों को और कमज़ोर कर दिया और इसके वजह से यह जो घटना हमारे सामने है। अब यह जो घटना हुई है इसमें एक चीज़ समझ में आ रहा है कि जो हमारे यहाँ भारत में मानसून की एक प्रवृत्ति थी उसमें परिवर्तन हो रहा है। दरअसल जिन क्षेत्रों में भी आप देख रहे हैं इस समय आपदाएं आ रही हैं, उसमें कारण एक बन रहा है कि कुछ ही घंटे में या एक ही दो दिन में इतनी अधिक वर्षा हो रही है जिसके वजह से उस क्षेत्र का जो भी वहाँ की जो ज्योग्राफी थी वो उसमें परिवर्तन आ रहा है, चाहे बाढ़ के रूप में हो या फिर जो है कि भूस्खलन के रूप में हो। आपने देखा कि जिन क्षेत्रों में बाढ़ आ रही है वह उसका कारण यही है कि अचानक वर्षा हो रही है, जबकि पहले जो मानसून की जो एक पैटर्न था कि धीरे धीरे वर्षा होती थी, फिर कुछ शुष्क काल आता था, फिर वर्षा होती थी। अब क्या आ रहा हो रहा है कि मानसून की अवधि में कुछ ही दिनों में क्या हो रही है, अचानक वर्षा हो जा रही है, पहले से ज़्यादा वर्षा हो जा रही है। ओवरऑल जहां पर दो महीने में जितना वर्षा होना चाहिए था उतनी वर्षा सिर्फ दो दिन में हो जा रहा है और बाकी समय सूखा पड़ जा रहा है। तो इसके वजह से क्या हो रहा है, इस तरह की वर्षा फिर सूखा, इस तरह की चीज़ों से चट्टानें कमज़ोर हो रही हैं और इसी की वजह से महाराष्ट्र में घटना हुई है। दरअसल महाराष्ट्र में ये जो घटना है भूस्खलन की हर साल होती है। इसी कारण मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने घोषणा की है कि जो पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं उनको हम लोग यहाँ से स्थायी तौर पर स्थानांतरित करेंगे, दूसरे स्थान पर ले जाकर उनको बसाएंगे, ताकि हर साल ये जो भूस्खलन की वजह से जो लोगों की मृत्यु होती है इसको टाला जा सके। आपको पता है जब महाराष्ट्र में एक घटना हुई है तो इससे फिर सिर्फ जन की हानि नहीं हो रही है, धन की भी हानि हो रही है और साथ ही साथ इसी क्षेत्र से जो कोंकण रेल मार्ग है वो भी गुजरता है और उसके ऊपर भी लैंडस्लाइड की घटनाओं का प्रभाव पड़ता है और इसी के कारण हर साल जो है कि पचासों ट्रेनों को कैंसिल करना पड़ता है, वो जो ट्रैक है वो प्रभावित होता है। महाराष्ट्र के अलावा अगर पश्चिमी घाट से जुड़े हुए क्षेत्र देखें तो कर्नाटका, केरल, तमिलनाडु, में भी जो है कि भूस्खलन की घटनाएँ होती हैं और ये जो भूस्खलन की घटनाएँ होती हैं ये यह बताती हैं कि जो पश्चिमी घाट का क्षेत्र जिसको हम बहुत ज़्यादा स्थायी मानते हैं वो भी स्थायी नहीं रह जाता मानसून के दौरान। मानसून के दौरान जो होने वाली वर्षा है वह क्या करती है, इस क्षेत्र में भी भूस्खलन का कारण बन जाती है। गनीमत बस यह है कि जो पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र है उसकी जो औसत ऊंचाई है वह ज़्यादा नहीं है, 900 से लेकर 1200 मीटर है। अन्यथा अगर उसकी ऊंचाई ज़्यादा होती तो वहाँ पर जनधन की हानि ज़्यादा होती। लेकिन अगर हम हिमालयन क्षेत्र पे इसी फ्रीक्वेंसी को देखें तो वहाँ पर और ज़्यादा जो है कि भूस्खलन की घटनाएँ होती हैं और वहाँ पर जो एक जनधन की हानि है वो उससे भी ज़्यादा होती है। जैसे आपको पता है कि हमारे यहाँ पर जैसे कि हमने बताया कि 15% एरिया क्या है, भूस्खलन से प्रभावित है। ये कौन सा एरिया है? वही एरिया है जहाँ पर जो है कि ज़्यादा पहाड़ हैं, पर्वतीय क्षेत्र हैं और जहाँ पर ढाल खड़ा है और जहाँ पर मानवीय गतिविधियों ने ज़्यादा निगेटिव इम्पैक्ट वहाँ के इन्वायरमेंट में डाला है। ऐसे ही क्षेत्रों को मिलाकर जो है कि एक लैंडस्लाइड हजार्ड जोनेशन क्षेत्र बनाया गया है, जिसमें ये जिसको देखकर यह पता चलता है कि भारत का जो हिमालय क्षेत्र है और पश्चिमी घाट वाला क्षेत्र है यह जो है कि काफ़ी प्रभावित है और इन्हीं क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा जो है कि भूस्खलन की घटनाएँ देखने को मिलती है। प्रश्न आएगा कि आखिर हिमालय क्षेत्र में अधिक लैंडस्लाइड जो है कि पश्चिमी घाट से क्यों होते हैं? तो बहुत सी चीज़ों को आप जानते ही भी हैं, जैसे कि एक नवीन पर्वत है हिमालय वाला क्षेत्र और इसके वजह से चट्टानों की निर्माण की प्रक्रिया अभी भी जारी है। चट्टान अचानक एक दो दिन, सौ साल, दो सौ साल में नहीं बनते हैं, हजारों सालों में उनको कठोर होने का समय लगता है और इसके वजह से कमज़ोर चट्टानें हैं और इन्हीं कमज़ोर चट्टानों पर जो मानवीय और प्राकृतिक क्रियाएं जैसे कि वर्षा का अधिक होना, ठंड का अधिक पड़ना, गर्मी का अधिक पड़ना, तो इन सभी क्रियाओं से क्या होता है, चट्टानें जो है कि कमज़ोर होती हैं और उससे ये जो है कि भूस्खलन की क्रिया होती है। चूँकि पर्वत निर्माण की प्रक्रिया अभी भी जारी है, इसी के कारण यहाँ पर टेक्टोनिक एक्टिविटी, जैसे कि आपको पता है यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट टकरा रही हैं, इसकी वजह से यहाँ पर टेक्टोनिक एक्टिविटी होती है जिससे भूकंप आता है। तो जब भूकंप आता है वो भी चट्टानों को क्या करता है, कमजोर करता है, जो कि भूकंप के समय नहीं सही बाद में क्या होता है, वो चट्टानें टूट कर नीचे गिरती हैं, इससे लैंडस्लाइड की घटना होती है। ये भी है कि जो आपका हिमालय वाला क्षेत्र है यहाँ पर भूकंप की ज़्यादा भी फ्रीक्वेंसी देखी जा रही है, तीव्रता भी बढ़ रही है और ऊंचाई और ढाल आपने देखा ही बहुत ज़्यादा है। इसके वजह से पश्चिमी घाट की तुलना में यहाँ पर भूकंप ज़्यादा आते हैं। एक कारण ये भी है कि जो हिमालय में जो नदियाँ हैं उनकी संख्या ज़्यादा है, सदा नीरा हैं। अब जब नदियाँ प्रवाहित हो रही हैं तो क्या करती हैं, अपक्षय अपरदन करती हैं, चट्टानों को तोड़ती हैं, फोड़ती हैं, बहुत सारा मलबा एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाती हैं, जिसकी वजह से यहाँ का जो भू संतुलन है वह प्रभावित होता है, चट्टानें कमज़ोर होती हैं। क्योंकि हिमालयन क्षेत्र में आपको पता है गर्मी में गर्मी पड़ती है, ठंड में यहाँ पर बर्फ भी पड़ती है और वर्षा भी ज़्यादा होती है। अब यह क्या होता है, एक ही चट्टान जब अलग अलग क्लाइमेट का फेस कर रही होती है तो चट्टानों में वह मजबूती नहीं आ पाती जितनी होनी चाहिए, जिसके वजह से क्या होता है, यहाँ पर जो लैंडस्लाइड की घटना है वो बहुत ज़्यादा होती है। अमेरिका के एक जो है कि जो भूवैज्ञानिक हैं जो इन सब चीज़ों पर अध्ययन करते हैं, उन्होंने हाल ही में एक चीज़ कहा है जिनका नाम है, जो भूवैज्ञानिक अमेरिकी हैं जेफरी कॉर्जेल, उन्होंने कहा है कि हिमालयन क्षेत्र में ग्लेशियर तेजी से पिघल रहे हैं, झीलों का जलस्तर बढ़ रहा है, चट्टानों पर झीलों पर जलस्तर बढ़ने के कारण, झीलों में जलस्तर बढ़ने के कारण वहाँ के चट्टानों पर दबाव पड़ रहा है और इसकी वजह से वहाँ पर भूस्खलन की घटनाएँ आने वाले समय में बहुत ज़्यादा हो सकती हैं। यह एक ऐसा नाम है जेफरी कार्जेल जो आपदाओं के लिए काफ़ी जाने जाते हैं। इन्होंने कई क्षेत्रों जैसे पश्चिमी हिमालय पार, पामीर, काराकोरम अन्य क्षेत्रों में जो भूकंप की घटनाएं आई उनका अध्ययन किया और यह बताया कि 1999 से लेकर 2018 के बीच भूस्खलन की जो घटनाएं बढ़ी हैं उसके पीछे का कारण यह है ग्लेशियर का पिघलना। ग्लेशियर पिघलने को आप ग्लोबल वार्मिंग से और क्लाइमेट चेंज से जोड़कर देख सकते हैं। अब जितने भी ग्लेशियर जैसे जैसे कम हो रहे हैं वैसे अधिक भूस्खलन आ रहे हैं, क्योंकि ग्लेशियर जब कम होंगे तो उनके निगेटिव इम्पैक्ट, उससे क्या होगा, पानी ज़्यादा पिघलेगा, ज़्यादा पानी पिघलेगा, नदियों की एक्टिविटी बढ़ेगी, नदियां जो है कि चट्टानों को कमज़ोर पड़ेंगे। साथ ही साथ जहां पर पानी अभी बर्फ बना हुआ था उस बर्फ के दबाव से जो वहाँ का भूसंतुलन था, जब बर्फ हट के पानी के रूप में कन्वर्ट हुआ तो वहाँ की चट्टानें थोड़ा सा जो है कि आ, कम संकुचित होंगी और वो फूलेंगे, उसके वजह से घटनाएं होंगी। जहाँ पर झील का पानी रुकेगा वहाँ की चट्टानों पर अधिक दबाव पड़ेगा, वहाँ की चट्टानें कमज़ोर होंगी, क्रैक्स पड़ेंगे, दरार पड़ेंगे। साथ ही साथ बादलों का फटना भी आपको पता है हिमालय क्षेत्र में बहुत ज़्यादा हो रही है, जिसके वजह से यहाँ पर लैंडस्लाइड की एक्टिविटी ज़्यादा होती है और हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं। मानवीय गतिविधियां जिसमें आप पेड़ों की कटाई, खनन, सड़कें, भवन जो है कि बांधों का निर्माण, इन सब चीज़ों से भी क्या हो रहा है, यहाँ पर चीज़ें आ रही हैं। लेकिन है क्या कि हम लोग इसको ध्यान इस वजह से नहीं देते हैं क्योंकि अचानक अचानक घटित हो रही घटना है और जो हिमालय क्षेत्र है उसमें जो है कि उन क्षेत्रों में अधिक हो रही है जहाँ पर बसावट कम है। बसावट कम होने और साथ ही साथ जो है कि वहाँ पर जन की हानि कम होने और मीडिया रिपोर्ट्स की अनुपस्थिति के कारण सरकारें इस पर ध्यान नहीं देती। यही चीज़ अगर शिमला वगैरह या किसी पास में क्षेत्र में हो जाए तो वहाँ पर क्या होता है, पूरा जो है कि मीडिया वहाँ पर इकट्ठा हो जाता है, बताने लगता है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ के गांव के गांव साफ हो जाते हैं इस लैंडस्लाइड की घटना से, लेकिन हम और आपको जानकारी भी नहीं मिलती, जबकि सरकारों को इन एरियाज में लैंडस्लाइड की जो समस्या है उस पर काफ़ी ध्यान देने की ज़रूरत है। जैसा कि आपको पता है कि लैंडस्लाइड क्या है, प्राकृतिक घटना है, इसको रोका तो नहीं जा सकता लेकिन इसके प्रभाव को कम किया जा सकता है और इसलिए निम्न उपाय हम लोग कर सकते हैं। जैसे हम उन क्षेत्रों में जहां पर लैंडस्लाइड की क्रिया होती है वहां पर वनोन्मूलन अर्थात वनों की कटाई पर रोक लगाएं और वृक्षारोपण को बढ़ावा दें। ढलान वाले क्षेत्रों में घास के मैदानों को संरक्षित किया जाए तथा बंजर क्षेत्रों में कृषि कार्य को बढ़ावा दिया जाए, जिससे पौधे क्या करते हैं, चट्टानों को बांधे रखते हैं। साथ ही साथ जो हिमालयन क्षेत्र और ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर लैंडस्लाइड की घटना होती है, खनन की गतिविधियों पर रोक लगाई जाए। वहाँ पर जो भी आधारभूत संरचना और विकासात्मक कार्य होते हैं उनमें उनको तभी अनुमति दी जाए जब पर्यावरण के जानकार उसकी अनुमति प्रदान करें।
इसके बाद हिमालयन क्षेत्र में पर्यावरणीय प्रभाव आकलन करने के बाद ही विकासात्मक निर्माण कार्य जो प्रक्रिया है उसको अनुमति दे। दरअसल बहुत से क्षेत्रों में बांधों का निर्माण और ऐसी गतिविधियों को बढ़ावा जो है कि बिना उसके पर्यावरणीय प्रभाव के आकलन के ही दे दिया जाता है। साथ ही साथ जो हिमालयन क्षेत्र में अन्य क्षेत्रों में जो पर्यटन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, जो कि किसी भी तरह से ग्रीन टूरिज्म का भाग नहीं है, उसको रोकने की, उसको नियंत्रित करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ जो पहाड़ी क्षेत्र हैं इसमें जो पानी बहुत ज़्यादा फ्लो हो जाता है तेज़ी के साथ, उसको रोक कर जितने तालाब हैं, जितने ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर जल संचित हो सकता है, उसको संचित करने की आवश्यकता है। इससे ढालों पर जो है कि पानी की तीव्रता में कमी आएगी और वहाँ पर क्या होगा कि जो भी क्षेत्र रहेंगे वहाँ पर पानी की उपलब्धता भी हमेशा बनी रहेगी। तो ये सब हम चीज़ें कर सकते हैं। इसके अलावा रिमोट सेंसिंग प्रक्रिया और इसरो की सहायता के माध्यम से जो भूस्खलन के संवेदनशील क्षेत्र हैं उनकी पहचान की जाए। अब ये जो आपको पता है, यह जो पूरा लैंडस्लाइड की घटना है एक प्रकार का क्या है, संकट है। तो संकट कोई भी हो उसको जो है कि हमें रोकना है। रोकने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें कुछ कार्य जो है कि संकट के पूर्व करने होंगे। संकट से पूर्व करने का मतलब है कि जब हमको पता चल गया कि किसी किसी क्षेत्र में लैंडस्लाइड की घटना होती है तो हमें उसकी घटना के कारणों और उस साथ ही साथ उसके रोकने के उपाय हमें संकट से पूर्व करने होंगे। जब संकट आ जाता है उस दौरान क्या है कि जो लोग प्रभावित हुए हैं उनको राहत कार्य पहुंचाया जाए, उनको वहाँ से निकाला जाए, उनकी जो ज़रूरतें हैं उनको पूरा किया जाए और साथ ही साथ संकट के, के ही दौरान वहाँ पर ऐसा कुछ विकल्प हम लोग अपनाएं जिससे आने वाले समय में क्या हो, इस तरह की चीज़ों को टाल सकें। और संकट के उपरांत जब चीज़ें वहाँ से ख़त्म हो जाएं तो हम ये सुनिश्चित करें कि दोबारा यहाँ पर कोई ऐसी घटना नहीं होगी। होता क्या है कि हमने एक जगह बचाव और राहत कार्य प्रारंभ किया, उसके बाद उसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, आगे फिर से यही घटना हो सकती है, इस पर हम ध्यान नहीं देते। और इसके लिए हमें क्या करना होगा, थोड़ा सा अपनी सचेतता को बढ़ाना होगा। कोई भी प्राकृतिक और मानव निर्मित जो आपदा आती है उसके लिए नोडल एजेंसी कौन सा है, गृह मंत्रालय है। सूखा के लिए जो है कि नोडल एजेंसी क्या है, कृषि मंत्रालय है। रासायनिक आपदा के लिए जो नोडल एजेंसी है वह पर्यावरण मंत्रालय है। अब जब भी हम इस प्रकार की क्रिया करते हैं तो हमें किसी न किसी विधि की जरूरत होती है। तो भारत में जो है कि आपदा प्रबंधन अधिनियम है, महामारी अधिनियम है और कई तरह के जो है कि एक्ट के माध्यम से हम इन चीज़ों को करते हैं। हमारे यहाँ कई लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं, चाहे वो सेना का भाग हो या फिर सिविल डिफेंस का भाग हो, उनके माध्यम से हम क्या करते हैं, किसी क्षेत्र में संकट या आपदा को टालने का प्रयास करते हैं। और इसी के कारण हमारे यहाँ नागरिक समाज भी अपना योगदान देता है, हमारे यहाँ जो है वैश्विक संगठन भी योगदान देते हैं और सेना के साथ साथ पुलिस और एनडीआरएफ की जो टीमें हैं या एसडीआरएफ की जो टीमें हैं वो तो अपना सहयोग देती हैं। I hope आप संक्षेप में इसको समझ पाए होंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.